हेलो फ्रेंड, नीटिंग डिज़ाइन में देखिए बहुत ही खूबसूरत और प्यारी सी टू कलर की डिज़ाइन। आप इसे किसी भी sweater में, jacket पे, cardigan पे बनाइए, कहीं भी इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। जेंट्स sweater पे भी अच्छी लगेगी, छोटे छोटे चेक वाली ये डिज़ाइन बन गई है। तो आइए आज हम इस डिज़ाइन को बनाना सीखते हैं। ये देखिए, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें ट्वेल्व ट्वेल्व के मल्टीपल फंदे चाहिए और उसमें प्लस वन कर दें तो ये डिज़ाइन बिल्कुल सेट हो जाएगी। तो आप अपने हिसाब से फंदे डालिए, बॉर्डर बनाइए और बॉर्डर बनाने के बाद ही हमारी रो वन स्टार्ट होगी। तो रो वन में सबसे पहले हम वन रेड से करेंगे और अब वाइट कलर से one two three four five six seven eight और एक नाइन टेन इलेवन। इलेवन हमारे वाइट्स हो गए। अब हम वन रेड एलेवन वाइट पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। और ये देखिए, यहाँ पे हमने eleven white one red, eleven white one red, eleven white one red किया है, तो लास्ट में वन हमारा रेड कलर से है। और देखिए रो नंबर टू, इसमें सबसे पहले वन हम वाइट से करेंगे, वन रेड वन वाइट। अब रेड कलर से one two three four five six seven फंदे red, one white one red one white one red one white. और देखिए शुरू में दो बार एक एक फंदे वाइट के आए हैं और यहाँ पे ये वन टू थ्री तीन बार एक एक फंदे वाइट के आए हैं। अब हम शुरू के इन फंदों को छोड़ करके यहाँ सेवन फंदे रेड से लेकर वन वाइट तक की डिज़ाइन को पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। और ये देखिए, जब मैंने इन्हीं फंदों को रिपीट किया है तो स्टार्टिंग में दो बार एक एक फंदे वाइट के आए हैं, इसके बाद वन टू थ्री बार एक एक फंदे, सेवन फंदे रेड, फिर एक एक करके जब वाइट को किया तो वन टू थ्री बार आए, फिर सेवन फंदे रेड, और जब रो की लास्ट में आएंगे तो यहाँ भी सिर्फ दो बार ही एक एक फंदे हमारे वाइट कलर से आएंगे। और ये हमारी रो थ्री है जिसमें वन टू फंदे white, one red, one white, अब रेड कलर से one two three four five फंदे रेड, One white, one red, one, two हमारे वाइट से। तो ये एक डिज़ाइन हो गई। अब इस पहले वाले वाइट को हम छोड़ देंगे। अब हम वन वाइट से लेकर इस टू वाइट तक की डिज़ाइन को पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये देखिए, जब मैंने फिर इन्हीं फंदों को रिपीट किया है तो यहाँ फाइव फंदे रेड के हैं और यहाँ बीच में थ्री फंदे वाइट के हो गए हैं। फिर ये फाइव फंदे रेड हैं और बीच में यहाँ थ्री फंदे वाइट के हैं। इस तरह से ये पूरी रो हमारी बनी है। ये हमारी रो फोर है, जिसमें वन, टू, थ्री फंदे वाइट, वन रेड, वन वाइट। ये देखिए, वन वाइट के बाद हम रेड कलर से वन, टू, थ्री फंदे red, one white, one red, one, two, three हमारे वाइट से। अब इस पहले वाइट को हम छोड़ देंगे, जो हमारा एक्स्ट्रा है। टू वाइट से लेकर इस थ्री वाइट तक की डिज़ाइन हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये हमारी रो नंबर फाइव, जिसमें वन, टू, थ्री, फोर हमारे वाइट से, one red, one white, one red, one white, one red. अब वाइट कलर से वन, टू, थ्री, फोर हमारे वाइट से। अब इस पहले वाले वाइट को छोड़ देंगे तो थ्री वाइट से लेकर फोर वाइट तक की डिज़ाइन हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। और ये देखिए, जब मैंने इन्हीं फंदों को फिर रिपीट किया है तो यहाँ पे ये one red, one white, one red, one white किया तो वन, टू, थ्री, तीन बार एक एक फंदे हमारे रेड के आए हैं और बीच में यहाँ सेवन फंदे वाइट के हैं। तो इसी तरह से ये पूरी रो हमारी बनी है। ये देखिए, रो नंबर सिक्स में सबसे पहले अब हमारा रेड कलर आएगा। ये one, two, three, four, five, six फंदे red, one white, one, two, three, four, five और एक सिक्स। तो पहले वाले जो हमारा एक्स्ट्रा है इसे छोड़ देंगे। अब हम फाइव फंदे रेड से लेकर सिक्स रेड तक की डिज़ाइन को पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे।
और ये देखिए, जब मैंने इन्हीं फंदों को रिपीट किया है तो स्टार्टिंग में सिक्स फंदे रेड के हैं, उसके बाद वन हमारा वाइट है, इलेवन फंदे रेड, फिर वन वाइट, इलेवन रेड और रो की लास्ट में सिक्स फंदे रेड कलर से हैं। ये देखिए, अब हम रो नंबर सेवन पे आ गए हैं और रो नंबर सेवन में इस वन वाइट को हम वन रेड करेंगे और इलेवन फंदे जो हमारे रेड से हैं इन्हें वाइट से बनाएंगे। तो हम आपको बना करके भी दिखाते हैं। देखिए ये रेड है तो इसे हम वाइट से बनाएंगे। One two three four five six हमारे वाइट और इसे वन हमारा रेड, फिर वाइट कलर से one two three four five और एक सिक्स। तो पहले वाले वाइट को छोड़ करके फाइव वाइट से लेकर सिक्स वाइट तक की हम डिज़ाइन पूरी रो में रिपीट करेंगे। ये देखिए, रो एट में सबसे पहले हमारा रेड कलर आएगा। वन टू थ्री फोर फंदे red, one white, one red, one white, one red, one white. अब रेड कलर से वन टू थ्री फोर हमारे रेड से। तो ये एक डिज़ाइन हो गई। इस पहले वाले रेड को छोड़ देंगे तो थ्री रेड से लेकर इस फोर रेड तक की डिज़ाइन हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। और ये देखिए, जब मैंने इन्हीं फंदों को रिपीट किया है तो ये one white, one red, one white, one red किया है तो ये वन टू थ्री, तीन बार एक एक फंदे वाइट के बाद यहाँ पे हमारे सेवन फंदे रेड के हैं, फिर तीन बार एक एक करके वाइट के हैं, सेवन फंदे रेड। इस तरह से ये पूरी रो हमारी बन गई है। और ये देखिए रो नंबर नाइन, जिसमें वन टू थ्री फंदे रेड, वन वाइट, one red. अब बीच में वाइट कलर से वन टू थ्री फंदे white, one red, one white, one two three फंदे रेड। तो इस पहले वाले रेड को छोड़ देंगे, टू रेड से लेकर इस थ्री रेड तक की डिज़ाइन हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। और ये हमारी रो टेन, जिसमें वन टू फंदे red, one white, one red, one two three four five फंदे वाइट, One red, one white, one, two हमारे रेड से। अब इस पहले वाले रेड को छोड़ करके वन रेड से लेकर इस टू रेड तक की डिज़ाइन हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये हमारी रो नंबर इलेवन, जिसमें वन हम रेड से करेंगे, वन वाइट, वन रेड, अब हमारा white, one, two, three, four, five, six, seven फंदे हमारे ये वाइट के हो गए, वन रेड, वन वाइट और वन हम रेड से करेंगे। अब इस पहले वाले रेड को छोड़ देंगे, वन वाइट से लेकर वन रेड तक की हम डिज़ाइन पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। और ये देखिए, जब मैंने इन्हीं फंदों को फिर बार बार रिपीट किया है तो यहाँ सेवन फंदे वाइट के बाद one red, one white, one red, one white किया तो रेड के ये वन, टू, थ्री, तीन बार एक एक फंदे रेड के आए हैं और फिर यहाँ पे सेवन फंदे वाइट। तो इस तरह से ये पूरी रो हमारी बनी है। और ये हमारी रो ट्वेल्व, जिसमें सबसे पहले वन हम वाइट से करेंगे और अब रेड कलर से one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten और एक इलेवन। अब हम वन वाइट इलेवन फंदे रेड पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। और ये देखिए, यहाँ पे one white eleven red, one white eleven red करते आए हैं तो लास्ट वाला एक हमारा वाइट कलर से रहेगा। और ये देखिए, रो ट्वेल्व तक हमारी ये एक डिज़ाइन बन के तैयार हो गई है। और इसके बाद हम रो नंबर वन से लेकर रो नंबर ट्वेल्व तक की जब बार बार डिज़ाइन को रिपीट करेंगे तो देखिए हमारी डिज़ाइन इस तरह से बन के आएगी। ये देखिए, इसी ट्वेल्व रो की डिज़ाइन को फिर मैंने रिपीट किया है तो कितनी खूबसूरत और प्यारी सी डिज़ाइन मेरी बन के आई है। मेरा ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके बताइए कि ये डिज़ाइन आपको कैसी लगी। Thank you.